हे फ्रेंड्स मैं हूं अजीत शेख। आज मैं बात करने वाला हूं नेटफ्लिक्स की फिल्म the old guards के spoiler free review के बारे में। तो चलिए देखते हैं क्या खास है नेटफ्लिक्स की इस फिल्म में, जिस वजह से आपको ये फिल्म देखनी भी चाहिए या नहीं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, चैनल को Subscribe, वीडियो को लाइक और शेयर करने की। सो फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले कुछ डाउट्स को क्लियर कर लेते हैं कि इस फिल्म को नेटफ्लिक्स पर हिंदी में भी रिलीज किया गया है। और जी हाँ, फिल्म की हिंदी डब अच्छी है और इसके अलावा फिल्म फैमिली के साथ बैठकर देखने लायक है, अगर आपकी फैमिली वॉयलेंस देखना पसंद करती है तो, जो कि इस फिल्म में है। और ये फिल्म लगभग दो घंटे की है। तो चलिए फिल्म की और बाकी डिटेल्स की बात करने से पहले आ जाते हैं फिल्म के प्लॉट पर। एक्चुअल में फिल्म की कहानी है क्या और हमें क्या अलग देखने मिल रहा है इस फिल्म में। सो फ्रेंड्स, अगर मैं आपसे कहूँ कि आपने फिल्म का ट्रेलर देखा है तो मुझे लगता है आपने पूरी फिल्म भी देख ली है। जी हाँ, क्योंकि जिस तरह की कहानी हमें इस फिल्म के ट्रेलर में दिखाई गई है वही इस पूरी की पूरी फिल्म का प्लॉट है। जैसे कि चार्लीज थेरॉन का कैरेक्टर, जिनके कैरेक्टर का नाम इस फिल्म में एंडी है, वो अपने ग्रुप की लीडर है, जिनके ग्रुप को old guard कहा जाता है। और ये एक ऐसा ग्रुप है जो कि इमोर्टल है और दुनिया से खुद को छुपा कर रखता है। बट एक दिन एक मिशन के दौरान इनकी आइडेंटिटी एक्सपोज हो जाती है कि ऐसे इमोर्टल्स भी दुनिया में एग्जिस्ट करते हैं, जिसके बाद आगे क्या कुछ होगा और कैसे इनकी टीम में नील की कैरेक्टर आएगी, वही सारी की सारी डिटेल जानने के लिए आपको देखनी होगी नेटफ्लिक्स की ये फिल्म old guard, जो कि मेरी तरफ से एक वन टाइम वॉच फिल्म है। जी हाँ, ये एक अच्छी टाइम पास फिल्म है जिसे आप देखकर एंजॉय करोगे। और अगर बात करें इस फिल्म के डायरेक्टर की, तो इस फिल्म के डायरेक्टर का नाम है गीना प्रिंस, जिनकी इस फिल्म को देखकर मैं ये बात तो श्योरली कह सकता हूँ कि गीना प्रिंस ने जो प्रोजेक्ट सोनी पिक्चर्स के अंडर लिया है मार्वल कैरेक्टर्स का, यानी कि सिल्वर सेबल की फिल्म, वो उसे कितना अच्छा बना सकती है, क्योंकि इस फिल्म को भी उन्होंने वैसे ही बनाया है। यानी डायरेक्शन वाइज देखूं तो ये फिल्म उस एंगल में भी बहुत ज्यादा अच्छी है और इसके अलावा फिल्म की एक्शन कोरियोग्राफी भी बहुत ज्यादा अच्छी की गई है, जिससे ये बात तो साफ हो जाती है कि हॉलीवुड में अब हैंड टू हैंड कॉम्बैट से लेकर गन फाइट्स को पूरी तरीके से चेंज कर दिया गया है। लेकिन ये फिल्म हमें उस फाइटिंग स्किल्स में और भी काफी सारी चीजें बताती है जो कि इस फिल्म के टाइटल के साथ ही है, यानी कि old guards, जो कि सीधे सीधे हमें ब्रिटिश आर्मी की याद दिलाता है, क्योंकि ये नाम वहीं से इंस्पायर कर कर लिया गया है। और ऐसे ही ये सारे के सारे कैरेक्टर्स भी है जिनकी उम्र बहुत ज्यादा लंबी है और वक्त के साथ साथ उन्होंने काफी सारे फाइटिंग कॉम्बैट्स को भी सीखा है, यानी कि वेल ट्रेन वॉरियर्स जिन्हें हराना लगभग नामुमकिन है। खैर, और इस फिल्म की एडेप्टेशन एक्चुअल में कॉमिक बुक से की गई है जो आई थी ईयर 2007 में, जिसे लिखा था ग्रे रुकिया ने, जिन्होंने इस फिल्म की स्टोरी भी लिखी है। और कॉमिक बुक की बात करें तो कॉमिक बुक के टोटल पांच इश्यूज आ चुके हैं और इस फिल्म का पूरा पूरा फोकस इसके पहले इश्यू से ही है, जो कि कॉमिक बुक में सच में बहुत ज्यादा शानदार है। और फिल्म भी वैसे ही हमें इसके फर्स्ट हाफ में लगती भी है, यानी कि माइंड ब्लोइंग। और जिस तरीके से इमोर्टल्स की डिटेल इस फिल्म में हमें दिखाई गई है, नील के कैरेक्टर को लेकर कि इमोर्टल्स काम कैसे करते हैं और उनकी पावर्स क्या है, वो चीज भी हमें पसंद आएगी। और खास करके इसका कॉन्सेप्ट कि वो लोग इमोर्टल्स तो है, लेकिन पता नहीं ये शक्ति उनसे कब छिन जाए और कब उनकी मौत आ जाए। और यही चीज मुझे इस फिल्म में बहुत ज्यादा पसंद आई। लेकिन जैसे जैसे फिल्म आगे बढ़ती जा रही थी तो फिल्म का सेकेंड हाफ भी वैसे ही होता चला गया, यानी कि काफी प्रिडिक्टेबल कि हमें पता है कि फिल्म एंड किस तरीके से होगी। और यही इस फिल्म का सबसे बुरा पॉइंट है। यहाँ तक कि फिल्म के सेकेंड हाफ में जैसे फिल्म के कैरेक्टर से फोकस हटाकर इसे पूरी तरीके से एक्शन और एक साइंस के एक्सपेरिमेंट बनाने की कोशिश की गई है, वो बहुत ज़्यादा बुरी लगी मुझे, क्योंकि ये फ़िल्म जैसे कि मैं स्टार्ट से कह रहा हूँ, बहुत ज़्यादा अच्छी बन सकती थी, बट पूरी फ़िल्म का फोकस सिर्फ़ इसके एक्शन पर ही रह गया, जिनमें से अगर सबसे फेवरेट एक्शन की मैं बात करूँ मेरे पर्सनल तो मुझे इस फ़िल्म में सबसे अच्छा एक्शन एंडी और नील के बीच का लगा, यानी उस कार्गो प्लेन की फाइट। इसके अलावा फ़िल्म में बाकी जितने भी एक्शन थे, उन्हें देखकर तो हमें जॉन विक की सीरीज़ की याद आती ही है, क्योंकि अब आधी से ज़्यादा हॉलीवुड की फ़िल्में जॉन विक को ही कॉपी करने की कोशिश कर रही है। लेकिन अगर मैं मेरे पर्सनल ओपिनियन की बात करूँ तो मेरे हिसाब से इस फ़िल्म को पूरा पूरा फोकस इसके old guards पर ही रखना चाहिए था कि उनकी ये इमोर्टेलिटी कितना बड़ा श्राप है उन लोगों के लिए, जिससे वो लोग जल्द से जल्द छूटना चाहते हैं, बट चाहकर भी ऐसा कुछ होता नहीं। यानी जो दर्द और तकलीफ़ इस फ़िल्म में एंडी के कैरेक्टर को लेकर दिखाई गई है, वो हमें भी फील होती है। यानी पूरी फ़िल्म में फोकस चार्लीज़ थेरॉन के कैरेक्टर एंडी पर ही किया गया है और इसी के चलते हम इस फ़िल्म में बाकी दूसरे कैरेक्टर से कनेक्ट नहीं हो पाते। लेकिन फिर भी मैं तारीफ़ करूँगा चार्लीज़ थेरॉन की, जिनकी परफॉर्मेंस मुझे इस फ़िल्म में सच में बहुत ज़्यादा पसंद आई और उनके कैरेक्टर से मैं बहुत अच्छी तरीके से रिलेट भी कर पाया। और बात करें कि लेन यानी कि नील के कैरेक्टर की तो उन्होंने भी अपनी परफॉर्मेंस इस फ़िल्म में अच्छी दी है। यानी कि एक ऐसी नई इमोर्टल जिसे सही तरीके से इन पावर्स के बारे में नहीं पता और ये भी नहीं पता कि वो आगे करेगी क्या। यानी कि नाइल बहुत ज़्यादा कंफ्यूज है। और इसके अलावा मुझे ये चीज़ भी अच्छी लगी कि फ़िल्म में अब तक पूरे राज खोले नहीं गए हैं, जैसे अब तक इसकी कॉमिक बुक में नहीं खुले हैं। खास करके ये कि उनकी इस इमोर्टेलिटी पावर का राज है क्या और वो लोग किसके बलबूते पर ऐसे ज़िंदा रहते हैं। यही वो राज है जो आगे चलकर इस फ़िल्म के सीक्वल को कंटिन्यू रखेगा, जिसके हमने फ़िल्म में काफ़ी छोटे छोटे फ्लैशबैक देखे। और अगर कॉमिक बुक की भी बात करें तो कॉमिक बुक में भी इन कैरेक्टर्स के साथ ऐसा ही होता रहेगा और बार बार उन पर मुसीबतें अलग अलग कॉमिक बुक में आती रहती है, जैसे कि नए नए विलेंस जो हमने इस फ़िल्म में भी देखा कि कैसे फ़िल्म के सीक्वल की तैयारी कर ली गई है, जिसके अच्छे रिस्पॉन्स के बाद मुझे लगता है नेटफ्लिक्स इसके सीक्वल पर भी काम करेगा। और अब अगर फ़िल्म के कुछ बुरे पॉइंट्स की मैं और बात करूँ तो उनमें से सबसे बड़ा मेजर ड्रॉबैक है इस फ़िल्म की लेंथ, जो हमें दो घंटे की बहुत ज़्यादा लंबी लगती है, क्योंकि फ़िल्म का फ़र्स्ट हाफ़ जैसे कि मैंने आपको बताया बहुत ही इंटरेस्टिंग था, लेकिन सेकंड हाफ़ पर फ़िल्म पूरी तरीके से फ्लैट हो जाती है। और इसके अलावा फ़िल्म में जिस तरीके का विलन लिया गया है, उसे देखकर भी आपको बहुत ज़्यादा हँसी आएगी, क्योंकि वो विलन कम और कार्टून ज़्यादा लगता है। यानी कि जिस कैरेक्टर को इस फ़िल्म में विलन बनाया गया है, वो विलन बनने के लायक है ही नहीं, क्योंकि हमने इस कैरेक्टर को बचपन से काफ़ी मज़ाक के तौर पर ही देखा है। और अगर आपको याद नहीं कि इस फ़िल्म का विलन यानी कि हैरी मेलिंग है कौन तो मैं आपको याद दिला दूँ, हमने इस कैरेक्टर को हैरी पॉटर की सीरीज़ में देखा है, जिस सीरीज़ में कैरेक्टर रोल डडली डर्स्ली का करता है। खैर तो अब आते हैं फ़िल्म के बाकी दूसरे डिपार्टमेंट पर, जैसे कि फ़िल्म का बीजीएम मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया, क्योंकि जिस तरीके की लिरिक्स इस फ़िल्म में सिचुएशन के हिसाब से डाली गई है, वो उस पर बहुत ज़्यादा सूट करती है। और बाकी बात रही डायरेक्शन और फ़िल्म की एडिटिंग की तो वो डिटेल मैंने आपको ऑलरेडी दे दी है। तो चलिए अब इस फ़िल्म की बाकी डिटेल्स मैं इसकी रेटिंग के टाइम पर डिस्कस कर लेता हूँ, क्योंकि कैरेक्टर की बात डेफिनेटली मैं करने वाला हूँ नहीं, भले से ही फ़िल्म में और काफ़ी ज़्यादा नॉन एक्टर्स क्यों ना हो, बट उनकी परफॉर्मेंस आपको फ़िल्म में बहुत ज़्यादा एवरेज लगेगी, इसलिए उस पर बात कर मैं आपका टाइम क्यों वेस्ट करूँ। इसलिए आते हैं एक्शन की रेटिंग पर, जिसमें सीधे सीधे पाँच में से साढ़े तीन स्टार की रेटिंग दूँगा, क्योंकि सच में जैसे कि मैंने कहा फिल्म में एक्शन बहुत ही अच्छी तरीके से शॉट किए गए हैं, खास करके क्लोजअप से लेकर जूम करना और उसकी शेकीनेस आपको बहुत ही ज्यादा पसंद आएगी। और इसके अलावा बात करें कॉमेडी की, तो कॉमेडी के लिए मेरी रेटिंग रहेगी पांच में से जीरो स्टार की, जो कि इस फिल्म में है नहीं। और आ जाए ड्रामा पर, तो ड्रामा के लिए मैं दूंगा पांच में से तीन स्टार की रेटिंग, क्योंकि कहानी बहुत ही ज्यादा सिंपल थी इस फिल्म की। और हॉरर की बात करें तो कुछ ब्रूटैलिटी के हिसाब से हॉरर की रेटिंग पांच में से एक स्टार की तो बनती ही है। और सस्पेंस की बात करें तो सस्पेंस के लिए मेरी रेटिंग पांच में से डेढ़ स्टार की रहेगी, क्योंकि जिस तरीके से पूरी की पूरी फिल्म को सेट किया गया है, इसके पास से लेकर प्रेजेंट तक वो चीजें लोगों के लिए सस्पेंस बनी हुई है। लेकिन जिन भी लोगों ने कॉमिक बुक पढ़ी है उन्हें थोड़ा बहुत तो आइडिया होगा ही इन कैरेक्टर्स के पास से रिलेटेड। और अब बात करें मासेस ऑडियंस की, तो मासेस ऑडियंस की नजर में इस फिल्म की रेटिंग सीधे सीधे एक ही बनती है, क्योंकि वो इस फिल्म को एंजॉय करेंगे। और इसके अलावा मैं बात करूँ क्रिटिक्स की, तो क्रिटिक्स की नजरों में फिल्म की रेटिंग है बी की। और अब मेरे पर्सनल ओपिनियन की बात करें तो मेरे पर्सनल ओपिनियन में इस फिल्म की रेटिंग है बी माइनस की, यानी कुल मिलाकर देखा जाए तो ये टाइम पास सी फिल्म है जिसे आप देखो और भूल भी जाओ। लेकिन अगर इस फिल्म का सीक्वल आता है तो डेफिनेटली ये फिल्म एक अच्छी सीरीज बनने के लायक है, अगर सच में इस फिल्म को और भी ज्यादा फोकस कर कर बनाया गया तो, आई मीन इसके सीक्वल को। खैर तो ये थी मेरी राय नेटफ्लिक्स पर रिलीज हुई फिल्म the old guards को लेकर। तो अब आपने अगर ये फिल्म देखी है तो आपको ये फिल्म कितनी ज्यादा पसंद आई है उस बारे में मुझे comment कर कर जरूर बताइएगा कि आपकी क्या राय है इस फिल्म को लेकर। और इसके अलावा अगर आपको मेरा काम जरा सा भी पसंद आया है तो मेरे इस वीडियो को लाइक करना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा, ताकि मुझे मोटिवेशन मिलती रहे इस टाइप के कंटेंट को अपने चैनल पर कंटिन्यू रखने की। तो चलिए अब खत्म करते हैं वीडियो को यहीं पर। मैं हूं अजीज शेख, आप देख रहे थे moviestalk चैनल। और हाँ, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को Subscribe भी कर लीजिए और लगे तो इस बेल आइकन को भी क्लिक कर दीजिएगा। इससे होगा ये कि मैं अपने चैनल पर जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूंगा आपको उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेगी। इसलिए लाइक, Subscribe और बेल आइकन को क्लिक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए अब मिलते हैं सीधे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।